हाबुर की बुलंचा रोट पर इस्थित गाउं सादिक पर जाने वाले मार्क पर रेलवेंडर पास में भरा पानी ग्रामीडों के लिए आफ़त बना हुआ है हालम ये है कि कई गाउंवालों के वहन यहां फस कर खराब हो रहे हैं ऐसे में ट्रेक्टर के जरिये खराब वहनों को खीचा गया इसी दोरान ट्रेक्टर भी खराब हो गया इस्थानी निवासी वसीम चौधरी ने वीडियो शेयर कर प्रिशासन का ध्यान इस और आकरशित किया है दोस्तो आज ये वीडियो मैंने एक विसेश तोर पर बनाई है बुलंशेयर रोड सादकपुर से आने का जो रास्ता है रेलवे का जो ब्रीज है आप देख रहे हैं कि बारिस बहुत हो रही है पिछले तीन से चार दिन से रेलवे के जितने भी बिर्ज है उनमें पानी भर चुका है सादकपुर गाउं से आने वाला जो रेलवे का ब्रीज है जिसको ग्राम गुंगराला, सलाई, काकर, हसनपुर, काटी खिड़ा अनेको गाउं उसे जोडता है ब्रीज के अंदर 5-6 फिट पानी भर गया है, गाउं वालों का निकलना मुश्किल हो गया है, किसानों का निकलना मुश्किल हो गया है कई भाईयों की गाड़ी पानी में डूब चुकी है और ट्रैक्टर मंगा के उनको निकाला गया है उन गाड़ीों का इंजिन खराब हो गया है ट्रैक्टर भी पानी में फसा है कैंटर गाड़ी भी पानी में बंद हो गई है मैं इस वीडियो के माध्यम से प्रिसासन और रेल्वे को अपनी बात पहुचाना चाहता हूँ कि आपने जो रेल्वे का ब्रिज बनाया है उसमें जो आपने हार्वेस्टिंग का सिस्टम किया है कि जिससे पानी आये और पानी हार्वेस्टिंग बौरिंग के माद्डियम से नीचे चला जाए आपने जो हार्वेस्टिंग किये हैं उस पे पूरी तरह से मिट्टी उसमें अट चुकी है जिससे पानी नीचे नहीं जा पा रहा है तो मैं प्रिसासन और रेल्वे से अपील और विंती के साथ कहना चाहता हूं कि आप सफाई कर्मी को तुरंत न्युक्ति करते हुए सादकपुर रेल्वे बिरिज पर भेजिये और जो उनके हार्वेस्टिंग बॉरिंग में जो मट्टी कोड़ा जमा हो गया उसको हटाएं जिससे की पानी निकल जाए क्योंकि ये एक पिरमुक समस्या है गाउं सलाई और गुंगराला काटे खेड़ा के लिए मैन राष्ता है नोड़ा दिल्ली से आने वाले हम सब ग्रामवासी इसी रास्ते से होकर गुजरते हैं और ये पिरमुक मुद्दा है कि हमारे लिए बहुत ही परिशानी का सबब बना हुआ है हम लोग को 10 किलोमेटर और 8 किलोमेटर का चक्कर लेकर दूसरी साइड को ततारपुर होते वे जाना पड़ रहा है तो मैं अपने सभी गाउंवासियों, गुंगरालावासियों, से और काटी खेड़ा और तमाम गाउं के लोगों से भी मैं अपील और विंती करता हूं कि आप लोग मेरी वीडियो को जादे से जादे शेयर करें और पिशासन तक पहुंचाएं बलंचा रोड परिस्तित गाउं सादिकपूर रेलवे अंडर पास में करीब 5-6 फीट पानी भरने से ग्रामिनों के लिए चनौतियां बढ़ती जा रही है इस गाउं से घुंगराला, सलाई, काटी खेड़ा, आदी गाउं के ग्रामिन होकर गुजरते हैं लेकिन जिस तरह के हालात यहां बने हुए हैं, इसके चलते ग्रामिनों को कई किलोमीटर का सफर तै करना पड़ रहा है जिसकी वज़ाए से ग्रामिनों की मुश्किले बढ़ती जा रहे हैं ग्रामिनों का कहना है कि जल निकासी की उचे जवस्ता ना होने की वज़ाए से उन्हें परशानियों का सामना करना पड़ रहा है